क्यों? बस ये एक सवाल, उन लोग उसे पूछ लेना, जो तुम्हारे मुँपर तुमसे ये कहें, कि तुम नहीं कर सकते, ये काम तुम्हारे बसका नहीं है, छोड़ दो ये सब, जैसे हो, जहाँ पर हो, वही खुश रहो, उनके मुँपर बस ये एक शब्लाव मारना, क्यों क्यों मैं नहीं कर सकता क्यों मैं आगे नहीं बढ़ सकता क्यों मैं वहीं खुश रहूं जहां पर मैं हूँ आखिर क्यों क्योंकि तुम चाहते हो कि मैं आगे ना बढ़ पाऊं क्योंकि अगर तुम चाहते तो मेरा होंसला बढ़ा सकते थे हो सकता है मैं किसी लायक नहीं लेकिन जूट बोलकर तुम मुझे विश्वास दिला सकते थे लेकिन तुमने क्या किया वही किया जो 90% लोग करते हैं ना खुद आगे बढ़ते हैं ना दूसरों को आगे बढ़ने के लिए होसला देते हैं लेकिन मैं अलग हूँ तुम से बहतर हूँ और मैं ये साबित करके दिखाऊंगा बस तुम मेरे क्यों का जवाब दे दो अभी और यही दो और मुझे यकीन दिला देना कि मैं नहीं कर सकता विश्वास दिलाओ कि मैं किसी लायक नहीं और अगर ये ना कर पाओना तो आज के बाद मुझे अपना मूमत दिखाना मेरी जिंदगी मेरे समय बहुत कीमती है इसे मैं फिजूल के लोगों पर बरबाद नहीं करना चाता मुझे मन्जल दिखाई देती है तो मैं परिशानियां दिखाई देती है मुझे खूबियां दिखाई देती है तो मैं कमजोरियां दिखाई देती है और याद रखना जिसको जो दिखाई देता है उसकी किसमत में वही आता है मैं मन्जिल को देखता हूँ तो मुझे एक ना एक दिन मन्जिल जरूर मिल जाएगी मुझे विश्वास है अपने उपर इतना विश्वास के किसी और की जरूरत नहीं लेकिन मैं जानता हूँ कि तुम जैसे लोगों का आना भी जरूरी है जिन्दगी में इससे मेरा खुद पर भरुसा और भी बढ़ जाता है दोस्तों लाइफ में याद रखना आपको इतने सारे लोग मिलेंगे जो बेवजह ही आपको डिमोटिवेट करेंगे इतने सारे लोग मिलेंगे जो आपका समय बरबात करने के लिए तैयार खड़े होंगे इतने सारे दोस्त बनेंगे जो दुश्मन से भी ज्यादा बत्तर होंगे इसलिए बहुत सोस समझ कर अपनी जिन्दगी का एक सेकंड भी किसी के साथ खर्च करना खुद को बदलने में बहतर बनाने में चाहे पूरी जिन्दगी निकल जाए अफसोस मत करना लेकिन किसी बेवकूफ के साथ अगर एक मिनट भी वेस्ट कर दोना तो अफसोस भी करना और ऐसी गलती दुबारा मत धोराना वीडियो के अंत में बस यही कहना चाहूँगा कि तूफान भी आना जरूरी है जिन्दगी में तभी तुमको अपनी उकात पता चलती है और जिस इंसान को अपनी उकात पता चल जाती है वो कभी वो गलती नहीं करता जिसे शायद लोग कर रहे हैं खुद को ना बदलने की गलती याद रखो अगर आदतें नहीं बदली तो किसमत क्या खाक बदलेगी अगर छोटी छोटी बातों पर निराश हो जाते हो तो सफलता क्या खाक मिलेगी थोड़ी सक्ती जरूरी है मिजाज में अगर समंदर खारा ना होता तो लोग उसे पी गए होते मिजाज में थोड़ी सक्ती लाओ और अपने आप से ये सवाल पूछो कि क्यों क्यों मैं नहीं कर सकता जो आप से पूछे कि तू नहीं कर सकता उनसे पूछो कि क्यों क्यों मै नहीं कर सकता और उन्हें गलस साबित करके दिखाओ, खुद को बदर डालो, हमेशा कुछ अच्छा देखो, हमेशा कुछ अच्छा सुनू, सुनिए कुछ अच्छा जैसे खबरी अपर मेरा लेटिस्ट मोटिवेशनल ओडियो, जिसका सीर्शक है सफलता की पांच कुंजिया कुछ जैसे खबरी चारफ मेरा लेदीस, जिसका सम्हरी जैसे खबरी अच्छा मेरा लेगा है।